हेलो स्टूडेंट्स, आज हम problem set 20 देखने वाले हैं, लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना है और बेल आइकॉन को प्रेस करना है ताकि जो नए नए वीडियो आते हैं वो आपको पहले उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल दिया है एडिशन का। फर्स्ट दिया है one upon five plus three upon five. यहाँ पे न्यूमरेटर अलग अलग है लेकिन डिनोमिनेटर सेम है, इसलिए न्यूमरेटर की क्या करनी है हमें एडिशन, यानी वन प्लस थ्री और डिनोमिनेटर दोनों का डिनोमिनेटर सेम था फाइव फाइव, इसलिए one only one time five write down किया। वन प्लस थ्री क्या हो गया फोर, फोर अपॉन फाइव। सेकंड देखते हैं two upon seven plus four upon seven. यहाँ पे भी न्यूमरेटर डिफरेंस है लेकिन डिनोमिनेटर सेम है। डिनोमिनेटर सेम है तो हम आसानी से उसके एडिशन कर सकते हैं। टू और फोर के एडिशन की और denominator only one time write down किया सेवन। टू प्लस फोर क्या बन गए six, six upon seven. Third example देखते हैं seven upon twelve plus two upon twelve. यहाँ पे भी डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर की क्या करेंगे एडिशन और denominator only one time write down करेंगे यानी ट्वेल्व। सेवन प्लस टू बन गए nine, nine upon twelve. Next example देखते हैं two upon nine plus seven upon nine. यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है इसलिए न्यूमरेटर के एडिशन करेंगे two plus seven upon nine. Two plus seven बन गया नाइन, नाइन अपॉन नाइन इसका ही मतलब होता है वन। नाइन अपॉन नाइन का मतलब क्या होता है one. Next example three upon fifteen plus four upon fifteen. दोनों का डिनोमिनेटर सेम है फिफ्टीन तो न्यूमरेटर की क्या करेंगे addition three plus four upon fifteen. Three plus four बन गया seven, seven upon fifteen. Next example देखते हैं यहाँ पे two upon seven plus one upon seven plus three upon seven. तीनों जो एक, दिए हुए हैं फ्रैक्शन तो उसके तीनों फ्रैक्शन के जो डिनोमिनेटर है वो कैसे है सेम है, सेवन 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 यानी सेम डिनोमिनेटर है, लेकिन न्यूमरेटर अलग अलग है तो इसलिए हम न्यूमरेटर की क्या करेंगे एडिशन और तीनों डिनोमिनेटर सेम है तो only one time write down करेंगे यानी seven. Two plus one three, three plus three six, answer मिल गया six upon seven. Next example देखते हैं two upon ten plus four upon ten plus three upon ten. यहाँ पे भी तीनों का डिनोमिनेटर सेम है टेन, इसलिए न्यूमरेटर के एडिशन करेंगे two plus four plus three upon ten. Two plus four six, six plus three nine, यानी आंसर मिल गया nine upon ten. Next four upon nine plus one upon nine. यहाँ पे दोनों का डिनोमिनेटर सेम है इसलिए न्यूमरेटर की एडिशन करेंगे four plus one upon nine. Four plus one क्या बन गया फाइव, फाइव अपॉन नाइन। नेक्स्ट देखते हैं five upon eight plus three upon eight. यहाँ पे दोनों का डिनोमिनेटर सेम है इसलिए न्यूमरेटर की क्या करनी है हमें addition five plus three upon eight, five plus three क्या बन गया एट, एट अपॉन एट इसका ही मतलब क्या होता है वन। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं mother gave three upon eight of one guava to Meena and two upon eight of the guava to Geeta.
What part of guava did she give them all together? Mother ने क्या किया, थ्री अपॉन पार्ट जो था गुआवा का वो मीना को दिया और टू अपॉन एट जो पार्ट था गुआवा का वो गीता को दिया। तो दोनों को मिला के मम्मी ने कितना गुआवा बच्चों को दिया ये हमें फाइंड आउट करना है। ऑल टुगेदर का क्या मतलब होता है? ऑल टुगेदर यानी दोनों मिला के कितना गुआवा मदर ने बच्चों को दिया यानी मीना और गीता को दिया, ये हमें फाइंड आउट करना है। चलो सॉल्व करते हैं। देखो थ्री अपॉन पार्ट जो था वो किसको दिया था? थ्री अपॉन एट पार्ट दिया था मीना को और टू अपॉन एट पार्ट दिया था गीता को। तो ऑल टुगेदर कितना पार्ट्स दिया वो हमें फाइंड आउट करना है, इसलिए टोटल पार्ट्स गिवन, और हम ऐसा भी लिख सकते हैं all together, all together she gave, she give the guava equal to, हमें क्या करनी होगी दोनों की एडिशन, क्योंकि हमें पूछा गया है ऑल टुगेदर यानी दोनों को मिला के कितना गुआवा मदर ने दिया है ये हमें फाइंड आउट करना है, इसलिए हम क्या करेंगे addition. Three upon eight plus two upon eight के एडिशन, डिनोमिनेटर सेम था इसलिए न्यूमरेटर की क्या करेंगे addition, three upon three plus two upon eight, three plus two बन गए फाइव, फाइव अपॉन एट, यानी फाइव अपॉन जो एट पार्ट है ये ऑल टुगेदर का जो पार्ट है इतना पार्ट मदर ने मीना और गीता को दिया। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं। The girl of standard 5 clean three upon four of a field while boys of standard fourth clean one upon four. What part of field was clean all together? देखो जो गर्ल्स थे स्टैंडर्ड 5 के उन्होंने जो फील्ड था उसका थ्री फोर्थ पार्ट क्लीन किया और जो बॉयज थे फोर्थ स्टैंडर्ड के उन्होंने वन फोर्थ जो पार्ट था फील्ड का, एक खेत का, वो क्लीन किया। तो दोनों ने मिला के कितना पार्ट्स क्लीन किया वो फील्ड का वो हमें फाइंड आउट करना है, इसलिए हमें क्या करनी होगी दोनों की एडिशन, क्योंकि यहाँ पे पूछा गया है ऑल टुगेदर यानी फिफ्थ स्टैंडर्ड की गर्ल्स और फोर्थ स्टैंडर्ड के जो बॉयज है दोनों ने मिला के कितना पार्ट्स जो है फील्ड का क्लीन किया वो हमें फाइंड आउट करना है। इसलिए क्या करना होगा बच्चों, हमें, हमें करनी होगी एडिशन। देखो थर्ड एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं। जो थ्री फोर्थ पार्ट था, थ्री फोर्थ पार्ट किसने क्लीन किया? स्टैंडर्ड फिफ्थ, स्टैंडर्ड जो फिफ्थ थे स्टैंडर्ड फिफ्थ के गर्ल्स ने क्लीन किया। और जो वन अपॉन फोर पार्ट था वो किन्हों, किसने क्लीन किया? वो क्लीन किया स्टैंडर्ड फोर्थ, स्टैंडर्ड फोर्थ के बॉयज ने क्लीन किया। तो दोनों ने मिला के कितना पार्ट्स क्लीन किया वो हमें फाइंड आउट करना है। Therefore all together, All together they clean, यानी दोनों ने मिला के कितना क्लीन किया, तो इसलिए हमें क्या करनी होगी addition three upon four plus one upon four, दोनों की क्या करनी होगी एडिशन। यहाँ पे दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर की करेंगे addition, three plus one upon four, three plus one बन गए फोर, फोर अपॉन फोर का ही मतलब होता है वन पार्ट, यानी जो पूरा जो फील्ड है वो टोटल फील्ड दोनों ने मिला के क्लीन किया, क्योंकि वन का वन पार्ट का मतलब हो गया कंप्लीट फील्ड। इस प्रकार से आज हमने problem set 20 देखा। यदि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले बच्चों। Thanks for watching this video.